बिहार के कुछ विद्यार्थियों के लिए सरकार के वित्त विभाग ने अच्छी खबर दी है। बिहार में स्नातक उत्तीर्ण तिरपन हजार छह सौ छात्राओं को प्रोत्साहन राशि के लिए शिक्षा विभाग के एक सौ चौंतीस करोड़ रुपए के प्रस्ताव को वित्त विभाग से हरी झंडी दे दी गई है। जल्द ही प्रोत्साहन राशि इन छात्राओं के बैंक अकाउंट में पहुंच जाएगी। प्रोत्साहन राशि सरकारी के साथ साथ वित्त रहित मान्यता प्राप्त कॉलेजों से 2018 के बाद स्नातक पास छात्राओं को दी जाएगी। वहीं आपको ये भी बता दें कि वीर कुंवर सिंह, जयप्रकाश नारायण और मगध विश्वविद्यालय की लापरवाही के कारण मान्यता प्राप्त कॉलेजों की छात्राओं का सत्यापन नहीं हो पाया है। ऐसे में शिक्षा विभाग के शिक्षा निदेशक डॉक्टर रेखा कुमार ने इन विश्वविद्यालयों के रजिस्ट्रार को बैठक में तलब किया है। सभी रजिस्ट्रार को फटकार लगाई गई और कहा गया है कि हाथों हाथ सत्यापन करके दें, वरना कार्रवाई की जाएगी। विभिन्न विश्वविद्यालयों से स्नातक उत्तीर्ण लगभग सवा दो लाख छात्राओं ने प्रोत्साहन राशि के लिए ऑनलाइन आवेदन दिया है। पिछले महीने चौदह हजार चार सौ छात्राओं को लगभग पैंतीस करोड़ रुपए दिए गए थे। इसके पहले भी ग्यारह हजार से अधिक छात्राओं को राशि दी जा चुकी है। अब भी लगभग दो लाख छात्राओं को प्रोत्साहन राशि देना बाकी है। आवेदन करने वाली छात्राओं की विश्वविद्यालय और शिक्षण संस्थानों के माध्यम से सर्टिफिकेट की जांच के बाद प्रोत्साहन राशि डीबीटी के माध्यम से बैंक खाते में देने का प्रावधान है। 2018 से 21 के बीच स्नातक पास छात्राओं को पच्चीस हजार रुपये दिए जाने हैं, जबकि 2021 के बाद स्नातक पास छात्राओं को पचास हजार रुपये दिए जाएंगे।